नमस्कार दोस्तों, मोदी सरकार सभी जनधन खातों में पाँच हज़ार रुपये डाल रही है। अब जब चाहें अपने जनधन खाते से पाँच हज़ार रुपया निकाल सकते हैं। सरकार की यह स्कीम गरीबों के लिए बड़े फ़ायदे की है। अगर आप इस स्कीम का फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो आपको कुछ शर्तों का पालन करना होगा। चलिए जानते हैं कि किन शर्तों का पालन करने पर हम जनधन खाते से पाँच हज़ार रुपया निकाल सकते हैं। इस सुविधा का लाभ लेने के लिए पहली शर्त है कि आपको सबसे पहले अपने जनधन खाते को आधार कार्ड से लिंक करवाना होगा। यदि अभी तक आपने जनधन खाते को आधार कार्ड से लिंक नहीं करवाया है तो आज ही करवा लें, ताकि जल्द से जल्द आप इस स्कीम का फ़ायदा उठा सकें। इसकी दूसरी शर्त यह है कि इस सुविधा का फ़ायदा तभी लिया जा सकता है जब आपके अकाउंट में पैसा ना हो। इस सुविधा का लाभ लेने के लिए आपको Bank जाना होगा। इसकी तीसरी शर्त यह है कि इस सुविधा का लाभ आप सिर्फ तब ले सकते हैं जब आपका अकाउंट कम से कम छः महीना पुराना हो और आपने पिछले छः महीने से अपना अकाउंट मेंटेन किया हो। आपको समय समय पर अपने अकाउंट से लेन देन करना होगा, तभी आपको इस स्कीम का लाभ मिलेगा। इस स्कीम के तहत अगर आपके Bank खाते का रिकॉर्ड अच्छा है तो आप पाँच हज़ार रुपये Bank से एक घंटे में ले सकते हैं। इस सुविधा का लाभ किसी भी जनधन अकाउंट से लिया जा सकता है, पर इस सुविधा का लाभ परिवार के किसी एक खाते पर ही ली जा सकती है। जनधन खाते में इस सुविधा का लाभ 18 से पैंसठ साल की उम्र के खाता धारक ले सकते हैं। अगर आप इन शर्तों का पालन करते हैं तो Bank से पाँच हज़ार रुपया आसानी से निकाल सकते हैं। जनधन खाता धारकों को मिलने वाली इस सुविधा को overdraft फैसिलिटी कहते हैं। तो दोस्तों, यदि आपको यह video अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ share करें, लाइक करें और मेरे चैनल को subscribe करें। Thanks for watching.